अस्सलामुअलैकुम viewers, welcome back to my channel Roshni Creations. आज की इस वीडियो में मैं आपको तीन साल की बच्ची का open frock बनाना सिखाऊंगी। उसके लिए सारी चीज़ों की मैंने कटिंग करके रख ली है। ये घेर का कपड़ा है, पेटी का कपड़ा भी मैंने काट लिया है, बाजू भी काट लिए हैं और इसकी मैंने coat collar लगानी है। घेर की चौड़ाई मैंने ली है तीस इंच, लंबाई इसकी है सोलह इंच। ये डबल कपड़ा लिया है मैंने। बाजू की लंबाई है इसकी चौदह इंच और आगे मैं कफ़ लगाऊंगी। कफ़ के लिए अलहदा कपड़ा काटा है। बाजू की सामने से चौड़ाई छः इंच है, पीछे से सात इंच है। इसकी इस तरह से मैंने कटिंग की है। ये पफ स्लीव्स ऊपर से बनेंगे। कफ़ के कपड़े की चौड़ाई पाँच इंच है और इसकी लंबाई दो इंच है। ये मैंने दो कपड़े लिए हैं। Coat collar के कपड़े की चौड़ाई मैंने ली है तेरह इंच। ये कपड़ा मैंने डबल लिया है और इसकी लंबाई है चार इंच। सेंटर का मैंने कट लगा लिया है। इसकी मैंने इस शेप में कटिंग की है और ये डबल कपड़ा है। पेटी के लिए जो मैंने कपड़ा लिया है उसका मैंने ऊपर से तीरा साढ़े दस इंच रखा है। ये बैक साइड है, फ्रंट साइड का तीरा भी बिल्कुल एक जैसा ही है। इसकी लंबाई मैंने साढ़े दस इंच ही ली है। चौड़ाई इसकी पंद्रह इंच है और आर्म होल की कटिंग मैंने साढ़े पाँच इंच की की है। फ्रंट साइड की भी बाकी इसी तरह से कटिंग की है, सिर्फ ऊपर से उसका जो मैंने गला है वो दूसरी तरह से काटा है और इसके अंदर मैंने तीन इंच का कपड़ा फालतू रखा है दोनों साइड्स पे, क्योंकि ये अंदर की तरफ फोल्ड होगा। अब मैं घेर के कपड़े की साइड की सिलाइयाँ लगा रही हूँ। दोनों तरफ से मैंने इसे बंद कर लिया है और सेंटर से मैंने इसे काट लिया है। उसके बाद अब मैंने coat collar की साइड की सिलाइयाँ लगाई हैं, इसको बंद कर लिया दोनों तरफ से। अब मैं coat collar को गले के साथ फ्रंट साइड पे अटैच करूँगी। ये देखें, इतनी आपने सिलाई लगानी है। फिर उसके बाद ये जो किनारा आ रहा है यहाँ पे आपने coat collar को सेंटर में रखना है, ऊपर से इस कपड़े को रखना है और ये सिलाई लगानी है। ऊपर का कट ये आप लाजमी लगा लें। जहाँ पे गला ख़त्म हो रहा है coat collar पे मैंने वहाँ पे कट लगाया है। अब ये एक साइड जिस तरह से जोड़ी है दूसरी साइड भी मैं बिल्कुल इसी तरह से जोड़ूंगी। ये देखें, इसको मैंने सीधा किया है। किनारा आपने अच्छी तरह से इसका निकाल लेना है। अब कॉलर एक साइड से जुड़ गया है, दूसरी तरफ भी बिल्कुल इसी तरह से मैं जोड़ूंगी। ये ऊपर से सिलाई ला रही हूँ मैं इसकी। देखिए दोनों तरफ से जुड़ गया है। सेंटर से अब मैं इसे बैक साइड से जोड़ूंगी। नीचे वाली साइड मैं बैक साइड से जोड़ रही हूँ और ऊपर वाली पे मैं सिलाई नहीं लगा रही, ऊपर की सिलाई मैं बाद में लगाऊंगी। अब दूसरी तरफ भी उसी तरह से बैक साइड जोड़ रही हूँ। ऊपर का कपड़ा देखिए मैंने ऊपर किया है, उसको मैंने सिलाई में नहीं लगाया। अब जो कॉलर की ऊपर वाली साइड है उसे मैं अंदर की तरफ फोल्ड करके सिलाई लगाऊंगी। ये सिलाई मैं सामने से लगा के ला रही हूँ, किनारे किनारे पे आपने ये सिलाई लगानी है। अब इसी सिलाई को ये कपड़ा फोल्ड करके लगाना है।
इस तरह से कॉलर बहुत ज़्यादा सफाई से लगता है और अच्छा लगता है। ये कपड़ा आपने बिल्कुल बराबर अंदर की तरफ फोल्ड करना है। अब इसी सिलाई को दूसरी तरफ भी लगाऊंगी। ये सिलाई बिल्कुल आपने किनारे पे लगानी है। देखिए अब ये coat collar तैयार है। अब मैं इसके स्लीव्स बनाऊंगी। स्लीव्स के लिए मैं पहले कफ की सिलाई लगाऊंगी। कफ का कपड़ा मैंने नीचे रखना है और उसके ऊपर मैंने बाजू रखने हैं। अब जो ऊपर बाजू आ रहे हैं उसके ऊपर मैं प्लेट्स डालूंगी। सेंटर में दो प्लेट्स आएंगी। इन प्लेट्स की साइड्स आमने सामने की हैं मैंने। ये देखिए सेंटर में आई हैं दो प्लेट्स। अब इसी कपड़े को ऊपर की तरफ फोल्ड करके सिलाई लगाऊंगी। पहले वाली सिलाई के ऊपर ही आ रही है दूसरी सिलाई। अब मैं पेटी के साथ बाजू को जोड़ूंगी। ये पफ स्लीव्स हैं तो इतनी सी जगह पे मैं इसकी प्लेट्स डालूंगी। प्लेट्स आपने बहुत बड़ी नहीं डालनी, बिल्कुल छोटी छोटी सी डालनी है। देखिए मैं सुई की मदद से इतनी सी जगह पे सिर्फ प्लेट्स डाल रही हूँ, बाकी आगे आपने सीधी सिलाई लगानी है। बाजू की जो लंबी सिलाई है वो मैं बाद में लगाऊंगी, पहले मैंने इसको जोड़ लिया है। ये देखें पफ स्लीव्स बन गए हैं। अब ये वाली सिलाई मैं बाद में लगा रही हूँ। बाजू जोड़ने के बाद अब मैं घेर के साथ पेटी को जोड़ूंगी। ये देखिए आपने दो इंच कपड़ा फालतू रखना है घेर का, इसको अंदर की तरफ इस तरह से फोल्ड करना है पेटी के साथ। अब मैं इसके साथ भी प्लेट्स डालूंगी। जिस तरह से मैंने बाजू पे आमने सामने प्लेट्स डाली थी बिल्कुल उसी तरह से। एक प्लेट का रुख एक तरफ है, दूसरी का उसके सामने है। इसी तरह से अब मैं साइड्स के टांकों का ख्याल रखते हुए प्लेट्स डाल लूँगी सारी पेटी के ऊपर। देखिए साइड की सिलाइयाँ बिल्कुल ऊपर नीचे आएँ। अब ये एक साइड पे चार प्लेट्स चली हैं, इसी तरह से मैं सारे घेर पे प्लेट्स डाल लूँगी। ये देखें दोनों बाजू मैंने जोड़ लिए हैं, गला भी तैयार है। प्लेट्स देखें कितनी सफाई से आ रही हैं और कितना प्यारा frock लग रहा है। फ्रंट से ये ओपन है तो आप इसके ऊपर बटन लगा लें, थोड़ा थोड़ा सा गैप देके। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।